हेलो दोस्तों, आपका अपना यूट्यूब चैनल स्टडी वाइड में स्वागत है। दोस्तों, ग्रुप डी के 50 से ऊपर आज हमने प्रीवियस ईयर को लिया है, जो कि अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। दोस्तों, इस महत्वपूर्ण क्वेश्चन को आप लोग देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला है कि महारानी एलिजाबेथ के द्वारा हस्ताक्षरित एक चार्टर के माध्यम से ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन कब हुआ था? तो दोस्तों, आप देखेंगे कि ईस्ट इंडिया कंपनी का जो गठन है सोलह सौ ईस्वी में हुआ था महारानी एलिजाबेथ के द्वारा। भारत के संविधान में जो भाईचारे की भावना है किस देश से प्रेरित है? यानी भारत के संविधान में जो भाईचारे की जो भावना है किस देश से लिया गया है? तो ये लिया गया है फ्रांस देश से, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत बल्ब का जो फिलामेंट होता है आमतौर पर टंगस्टन का ही क्यों बनाया जाता है? इसका मुख्य कारण है कि इसकी जो प्रतिरोधक क्षमता तथा गलनांक जो होता है वो उच्च होता है, इसी के कारण। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन दो। अगला क्वेश्चन है कि इंडियन फिलोसफी पुस्तक लेखक कौन है? तो दोस्तों, इंडियन फिलोसफी पुस्तक के लेखक हैं डॉक्टर एस राधाकृष्णन, जो कि भारत के पहले उपराष्ट्रपति रह चुके हैं। अगला क्वेश्चन है कि विजयवाड़ा शहर किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों, जो विजयवाड़ा शहर है वो आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है कि अवत्वचीय परत में किस प्रकार के ऊतक मौजूद होते हैं? जो अवत्वचीय परत में किस प्रकार के ऊतक मौजूद होते हैं? तो ये वसीय प्रकार के ऊतक जो होते हैं मौजूद होते हैं, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित को पूरा करें, बल बराबर क्या सूत्र होता है? तो दोस्तों, बल बराबर होता है द्रव्यमान गुणे त्वरण, यानी एफ बराबर होता है एम ए, तो ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है कि आधुनिक आवर्त सारणी के साथ किसका नाम जुड़ा हुआ है? तो दोस्तों, आधुनिक आवर्त सारणी मोस्ले ने दिया था, जो कि ऑप्शन डी आपका सही है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन जो है अर्ध धातु नहीं है? तो दोस्तों, ये चार ऑप्शन दिए हैं जिसमें ब्रोमीन, ब्रोन, आर्सेनिक और सिलिकॉन जो है ये अर्ध धातु हैं, बाकी क्लोरीन जो है ये अर्ध धातु नहीं है।
दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन जो अर्धधातु नहीं है? तो दोस्तों ब्रॉन, आर्सेनिक और सिलिकॉन ये अर्धधातु है, जो कि क्लोरीन जो है अर्धधातु नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि भोजन के पाचन के प्रक्रिया के दौरान होने वाले ऊर्जा परिवर्तन के प्रकार को बताएं। तो भोजन का जो पाचन जो होता है रासायनिक ऊर्जा से ऊष्मा ऊर्जा में रूपांतरित होता है। अगला क्वेश्चन है कि हाजीपुर जो शहर है वो किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों हाजीपुर जो शहर है वो बिहार राज्य में स्थित है। ये पटना जो गंगा नदी है उसके उत्तर साइड में ये हाजीपुर शहर बसा है, जो कि केले के लिए मशहूर है। गुलिवर्स ट्रेवल्स पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों गुलिवर्स ट्रेवल्स पुस्तक के लेखक हैं जोनाथन स्विफ्ट। अगला क्वेश्चन है कि रदरफोर्ड परमाणु मॉडल में जो अल्फा कण है किस पर प्रभावित किए जाते हैं? तो दोस्तों रदरफोर्ड परमाणु मॉडल में स्वर्ण के जो पत्थर थे उस पर जो थे अल्फा कण को प्रभावित किया गया था। अगला क्वेश्चन कि दो सौ तिहत्तर केल्विन का जो मान होता है वो सेल्सियस में या केल्विन में कितना होता है? तो दोस्तों यहाँ पर सही उत्तर है कि जीरो डिग्री सेल्सियस बराबर होता है दो सौ तिहत्तर केल्विन। अगला क्वेश्चन है कि स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम किसमें मौजूद होता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है त्वचा, ऑप्शन फोर। अगला क्वेश्चन है कि मोहनजोदड़ो नाम का अर्थ मुर्दों का जो टीला है किस भाषा से संबंधित है? तो ये दोस्तों है सिंधी भाषा से। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा देश भारत का पड़ोसी नहीं है? चार ऑप्शन है रूस, श्रीलंका, भूटान और नेपाल, जिसमें रूस जो है भारत का पड़ोसी देश नहीं है। दोस्तों इस स्टडी वाइट चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करें और शेयर करें। ओलंपिक में प्रतिस्पर्धा करने वाली पहली भारतीय महिला कलात्मक जिम्नास्ट कौन है? तो पहला जो है भारतीय महिला थी दीपा कर्माकर, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है कि पिंजौर गार्डन, जिसे यादवेंद्र गार्डन भी कहा जाता है, इससे 20 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। कौन सा शहर स्थित है? तो चंडीगढ़ जो शहर है इससे 20 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। पौधों में गैसों का आदान प्रदान किसके माध्यम से होता है? तो दोस्तों पौधे में गैसों का आदान प्रदान रंध्र के माध्यम से होता है, यानी स्टोमेटा के द्वारा होता है। अगला क्वेश्चन है कि किसी पौधे के वनस्पति भाग किसके होते हैं? तो किसी पौधे के जो होता है मूल जो होता है भाग वो होता है जड़, तना और पत्तियां। इसका सही उत्तर है एक। जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या है? दोस्तों जिप्सम का रासायनिक सूत्र होता है C S O four into two H two.
भारत में पहला अखबार किसने शुरू किया? दोस्तों भारत में जो पहला अखबार शुरू किए थे उनका नाम था जेम्स हिक्की, जो कि ऑप्शन फोर सही है। अगला क्वेश्चन है कि किसके द्वारा नील दर्पण में अंग्रेजों के हाथों नील की खेती करने वाले किसानों की दशा और उनके शोषण की व्याख्या की गई थी? तो वो थे दीनबंधु मित्र के द्वारा। अगला क्वेश्चन है कि किसके द्वारा लिखित नील दर्पण में अंग्रेजों के हाथों नील की खेती करने वाले किसानों की दशा और उनके शोषण की व्याख्या की गई? तो वो थे दीनबंधु मित्र के द्वारा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी टेनिस श्रृंखला सिंथेटिक कोर्ट में खेली जाती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया ओपन, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे और वह किस राजनीतिक दल के थे? तो दोस्तों भारत के पहला उप प्रधानमंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, जो कि I N C राजनीतिक दल के थे। अगला क्वेश्चन है कि हजारीबाग खानों में प्रचुर मात्रा में निम्नलिखित धातु में से कौन सी धातु पाई जाती है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा तांबा। तांबा जो होता है हजारीबाग के खानों में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। एसिटिक एसिड के एक मोल में ऑक्सीजन के कितने परमाणु मौजूद होते हैं? तो दोस्तों एसिटिक एसिड के एक मोल में ऑक्सीजन के दो परमाणु जो मौजूद होते हैं, ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है कि हिंदी भाषा का जो लोकप्रिय TV show TED talk India निम्नलिखित में से किस विख्याति के द्वारा होस्ट किया जाता है? तो इसका सही उत्तर है शाहरुख खान। अगला क्वेश्चन है कि उदासीन गैसीय परमाणु के बाह्यतम कक्ष या कोश से एक इलेक्ट्रॉन को हटाने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? तो इसका सही उत्तर है आयनन ऊर्जा। अगला क्वेश्चन है कि गोलकुंडा के किले का निर्माण किस शताब्दी में काकतीय शासकों के द्वारा किया गया था? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा तेरहवीं शताब्दी में। दोस्तों यहाँ से एक, एक क्वेश्चन बन सकता है कि गोलकुंडा किले का निर्माण किस शासकों के द्वारा किया गया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा काकतीय शासकों के द्वारा। अगला क्वेश्चन है कि विश्व एनिमेशन दिवस के रूप में मनाया जाता है कब, किस तारीख को विश्व एनिमेशन दिवस मनाया जाता है? तो दोस्तों 28 अक्टूबर को विश्व एनिमेशन दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि मांसपेशियों को कंकाल मांसपेशियां भी कहा जाता है। किस मांसपेशियों को कंकाल मांसपेशियां कहा जाता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऐच्छिक मांसपेशियों को कंकाल मांसपेशियां भी कहा जाता है। अस्थि कोशिकाएं एक दृढ़ आयु में अंतः स्थापित होती है जो किससे बना होता है? तो दोस्तों ये मुख्य रूप से कैल्शियम और फास्फोरस से बना होता है। ऑप्शन ए सही है।
मंदता यानी मंदन का अर्थ कोई वस्तु किससे चल रही होती है? तो दोस्तों मंदन का अर्थ होता है घटती हुई चाल से, ऑप्शन बी यानी ऋणात्मक त्वरण को हम लोग मंदन के नाम से जानते हैं। चंद्रमा के लिए भारत के दूसरे मिशन को किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा चंद्र चंद्रयान टू। दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि 2023 के रग्बी विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो फ्रांस देश जो है 2023 के रग्बी विश्व कप की मेजबानी करेगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द बास्केटबॉल से संबंधित है? तो वह है फ्लेग्रेंट फाउल। फ्लेग्रेंट फाउल जो है बास्केटबॉल से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है कि आधुनिक आवर्त सारणी के साथ किसका नाम जुड़ा हुआ है? तो यह है मोसले। मोती मस्जिद या पर्ल मस्जिद किले की सबसे सुंदर रचना है। किस किले की सबसे सुंदर रचना है? तो वह लाल किले की सबसे सुंदर रचना है। अगला क्वेश्चन, किसकी कोशिकाएं कोनों पर अनियमित रूप से मोटी होती है? तो दोस्तों इसका सही हो जाएगा उत्तर स्थूल कोणोत्तक या कोलेनकाइमा की कोशिकाएं कोनों पर अनियमित रूप से मोटी हो जाएगी, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि धातु चालकों के संबंध में निम्न में से कौन सा विकल्प सही है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी कि धातु चालकों में केवल इलेक्ट्रॉनों की गति होती है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा क्या विसरण का बिंदु या वह बिंदु जिससे लेंस की किरणें उत्पन्न होती है पर या प्रतीत होती है उसे क्या कहते हैं? तो फोकस। इसका सही उत्तर हो जाएगा फोकस। अगला क्वेश्चन है कि यदि मृदा को मृदु अम्ल के साथ उपचारित किया जाए तो उस मिट्टी में हाइड्रेजिया गुल्म के जो फूल होंगे किस रंग के होंगे? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा नीले रंग के। अगला क्वेश्चन है कि ओलंपिक में प्रतिस्पर्धा करने पहली भारतीय महिला कलात्मक जिम्नास्ट कौन थी? तो दोस्तों पहली महिला कलात्मक जिम्नास्ट दीपा कर्माकर थी। अगला क्वेश्चन है कि पृथ्वी वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करती है, यह किसके कारण होता है? तो दोस्तों पृथ्वी सभी वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करती है, इसका मुख्य कारण है गुरुत्वाकर्षण बल, जिसकी खोज न्यूटन ने की थी। ऐसे वायर जो घरों में बिजली संचारित करते हैं उसमें किसकी कोटिंग होती है? तो दोस्तों जो घरों में वायर उपयोग किया जाता है उस पर पॉलीविनाइल क्लोराइड का परत चढ़ाई जाती है। अगला क्वेश्चन कि भीड़भारी गली में किसी कार की गति किसका एक उदाहरण होता है? तो दोस्तों भीड़ भरी गली में एक असमान गति का उदाहरण मिलता है। अगला क्वेश्चन है कि नीचे दिया गया चित्र पराश्रव्य तरंगों के कार्य को दर्शाता है, इस तकनीक को क्या कहते हैं? तो दोस्तों अल्ट्रासोनिक में पराश्रव्य तरंगों को कार्य को किया जाता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी।
माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ निम्नलिखित में से किस व्यक्ति के जीवन पर लिखा गया है? दोस्तों ये my experiment with truth Mahatma Gandhi के जीवन पर लिखा गया है। दोस्तों ये क्वेश्चन कई एग्जामों में बार बार पूछता है। उत्तर प्रदेश में कितने जिले हैं? दोस्तों उत्तर प्रदेश में पचहत्तर जिले हैं। दोस्तों आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि उत्तर प्रदेश में लोकसभा के सीटों की संख्या कितना है। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सी नदी भारत के उत्तरी हिस्से में नहीं बहती है? दोस्तों ऑप्शन है ब्यास, ब्रह्मपुत्र और चिनाब और ताप्ती। दोस्तों ताप्ती जो नदी है भारत के उत्तरी हिस्से में नहीं बहती है, ऑप्शन ए। दोस्तों ये क्वेश्चन समाप्त हुए और आप लोग स्टडी वाइट चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब।